हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी का। सबसे पहले मैं तो उन सभी महानुभावों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि सबसे पहले आप मेरी पूरी वीडियो को देखें, उसके बाद ही कमेंट करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि पूरी वीडियो को नहीं देखते हैं और बहुत सारे ऐसे कमेंट्स करते हैं कि आप जो है वीडियो बनाकर जो है राजनीतिक करते हैं। तो मैं उन लोगों को पहले ये बात बता देना चाहता हूँ कि मैं किसी राजनीतिक दल से ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ या किसी राजनीतिक मुद्दे पे ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ। बिहार की जो व्यवस्था है, जो हमारी अर्थव्यवस्था है, जो यहाँ की एक नियम है, उस तौर तरीके को लेकर जितनी अभी बिहार में पिछड़े लोग हैं, जितने भी बिहार अभी पिछड़ रहे हैं, या या फिर जो कि बिहार के जो चुनावी मुद्दा को लेकर या ग्रामीण चिकित्सकों की जो भी यहाँ पर परेशानियाँ हैं, उनको लेकर जो है मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, और आप लोगों के बीच जो है अपनी बातों को रख रहा हूँ। अगर आप लोग इस चीज़ से सहमत है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि सहमत है, और जो भी आपको राय लगता है आप ज़रूर अपना सुझाव दीजिएगा। तो सबसे पहली बात मैं ग्रामीण चिकित्सक बहाली को लेकर बताना चाहूँगा कि बहुत दिनों से जो है यहाँ पर ग्रामीण चिकित्सक बहाली को लेकर जो है बहुत सारी ऐसी चर्चाएँ चल रही थी, जिसको लेकर जो है हर संडे संडे एलवी सर आते थे और ग्रामीण चिकित्सक बहाली को लेकर आश्वासन देते थे और कहते थे कि आप लोग घबराएं नहीं, आप लोगों की नियुक्तियाँ जो है वो कर दी जाएंगी। बट अभी तक ऐसी कोई सूचना नहीं दी गई है। और एक छोटी सी आ, हम लोगों की ग्रामीण चिकित्सकों की पहल को लेकर जो है, एकता को लेकर एक छोटी सी उम्मीद की किरण भी जागी है, जो कि चुनाव से पहले जो है अगर नियुक्ति हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, तो इन सारी बातों पे जो है मैं चर्चा करूंगा। और सबसे पहली बात है कि सबसे पहली बात है कि एकजुटता यहाँ पर होना सबसे बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ग्रुप ग्रुप खेलने से कोई चीज़ का मसला का हल नहीं होता है। ग्रुप का मायने भी होना ज़रूरी होता है, ग्रुप का उद्देश्य भी यहाँ पर होना ज़रूरी होता है, तब जाकर जो है कोई भी शिखर तक, अपने लक्ष्य तक जो है पूरा होता है। अन्यथा आप ग्रुप ग्रुप खेलते रह जाइएगा और आप कोई भी ऐसे लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाइएगा। और जिन लोगों को मेरी बातों को करवाई लगती है, जिन लोगों को मेरी बातों से अच्छा नहीं लगता है, वो लोग इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, और जो लोगों को अच्छा लगता है वो इस वीडियो को अंत तक देखें। तो सबसे पहले ग्रामीण चिकित्सकों की व्यथा को लेकर जो जानकारियाँ जो है, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊँगा, जिसको लेकर जो है बहुत सारे ग्रामीण चिकित्सकों ने मेल किए आ, हमारे बिहार सरकार को, हमारे नीतीश जी को, माननीय मुख्यमंत्री जी को बहुत सारे ऐसे मेल भी किए गए और बहुत सारी ट्विटर पे ट्वीट भी किए ग्रामीण चिकित्सकों ने मिलकर, वो उसने बहुत अच्छा सराहनीय कार्य भी किया है, जिसको लेकर आ, मतलब पेपर में पेपर कटिंग के न्यूज़ से कल के न्यूज़ के रिपोर्ट में आ, पेपर कटिंग के माध्यम से न्यूज़ भी आई है, जिसको मैं आप सबों के बीच जो है दिखाना चाहूँगा।
जैसा कि आप देख सकते हैं, कल के न्यूज़पेपर के माध्यम से ये नोटिफिकेशंस जो है वो जारी की गई है कि ग्रामीण चिकित्सकों ने अपनी व्यथा जो है वो अपनी सरकार से, बिहार सरकार से सुनाई है, गुहार लगाई है बिहार सरकार की कि हमारी जो शर्तें हैं, हमारी जो बातें की गई है, हमारे बीच जो जिन बातों को आपने रखा है उन बातों को जो है नियमावली किया जाए, उन बातों को उन्मूलन करते हुए उनको शर्त को पूरा किया जाए, जिसको लेकर जो है ग्रामीण चिकित्सकों ने ट्वीट भी किए और मेल भी किए, जिसको लेकर जो है नोटिफिकेशंस में आपको पेपर कटिंग के माध्यम से कही गई है कि ग्रामीण चिकित्सकों ने अपनी समस्याओं को लेकर मुख्यमंत्री को पत्र भेजा। पत्र में चिकित्सकों ने यह उल्लेख किया है कि राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय से सरकार के निर्देशानुसार हम लोग प्रशिक्षण प्राप्त किए थे। इस प्रशिक्षण के साथ ही हमारे नाम के साथ झोला छाप जैसे शब्द समाप्त हो गए। ये तो अच्छी बात है कि एक अच्छी पहल बिहार सरकार की, जिसको लेकर जो है बहुत सारे बहुत दिनों से झोला छाप नाम के डॉक्टर जैसे शब्द जो है वो हम ग्रामीण चिकित्सकों पर जो धब्बे लगते थे वो अब हटाकर जो है ग्रामीण चिकित्सक का रूप दिया गया है। वो एक सरकार की अच्छी पहल है। लेकिन उसके साथ ही एक और जो बात हम लोगों को कही गई थी कि आप लोगों को ट्रेनिंग देकर जो है, आप लोगों को प्रशिक्षण देकर आप लोगों की सरकार के अंदर जो है कार्य करने पड़ेंगे, कार्यरत रहने पड़ेंगे, वो चीज़ जो है यहाँ पर अभी तक पूरी नहीं की गई है, जिसको लेकर जो है बहुत सारी अभी तक हम लोगों को लड़ाई लड़नी है और बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर संगठन होकर जो है इस चीज़ को पूरा भी करना है। जिस चीज़ को लेकर जो है बातें यहाँ पर कही गई है कि इस व्यवस्था के लिए हम लोग राज्य सरकार के प्रति आभारी हैं। सरकार द्वारा हम लोगों को यह आश्वासन भी दिया गया था कि प्रशिक्षण के उपरांत सरकारी सेवा में कार्य करने का अवसर दिया जाएगा, लेकिन इस आश्वासन के लंबे समय बीत जाने के बावजूद भी हम लोगों को सेवा के लिए बहाल नहीं किया गया। तो बहुत सारे ऐसे नीतीश जी जो भी हमारी सरकार है, हमारे बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं, जिन्होंने हम लोगों के बीच जो है प्रशिक्षण देकर एक बहुत अच्छा कार्य किए और जिसको लेकर जो है यहाँ पर हम लोगों के बीच ये भी कहें कि आप लोगों को सरकारी सेवा में दे दिया जाएगा। लेकिन कभी ऐसा होता है कि बिहार सरकार जो बोलती है वो ऑटोमेटिकली पूर्ण रूप से कुछ ही दिनों में नहीं कर पाती है। ये एक बहुत अशोभनीय बात है और ये शोचनीय बात है कि हम जिस रूप से अपनी सरकार है और जो बोलते हैं वो करके दिखाए तो ज़्यादा अच्छा लगता है कि हम आज बोले तो महीना, दो महीना, तीन महीना में हो जाना चाहिए। और बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज, ये नहीं है कि हम सिर्फ ग्रामीण चिकित्सकों के लिए बोल रहे हैं, बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज भी हैं जिसको लेकर आज अगर ऐलान कर देते हैं हमारे बिहार के मुख्यमंत्री तो आज से साल भर बाद जो है वो विज्ञापन जारी किया जाता है कि इन इतने पदों पर जो है ये विज्ञापन जो है आज जारी किया जाएगा और उसको लेकर फिर जो है एग्ज़ाम के लिए छः महीने बीत जाते हैं और फिर जो है नियुक्ति के लिए फिर दो साल बाद जो है नियुक्ति होते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया जो है एक वैकेंसी दो से तीन सालों में निपटती है।
तो ये सारी चीज़ है और वही चीज़ एक यहाँ पर ग्रामीण चिकित्सकों को लेकर भी जो है, जो कि अभी तक सेवा में कार्यरत नहीं किया गया है, जिससे ग्रामीण चिकित्सकों में असंतोष का भावना जो है उत्पन्न होने लगी है, जिसको लेकर जो है ग्रामीण चिकित्सकों के निम्न नाम जो है वो दिए गए हैं, जिसमें संतोष शर्मा, रघुवंश मिश्रा, शमशाद आलम, रवि प्रकाश और विमल पांडे समेत अन्य लोगों ने बताया कि हम लोगों की उम्मीद है कि सरकार हमारी मांगें जो है वो पूरी करे। तो सरकार की तरफ से जो बातें कही गई थी, जिनको लेकर जो है ग्रामीण चिकित्सकों ने अपनी व्यथा को सुनाई है, जिसको लेकर जो है बिहार सरकार अभी तक कोई उम्मीद की किरण ग्रामीण चिकित्सकों के प्रति नहीं जगाया है, जिसको लेकर हमारे नोटि मेल पर एक मैसेज भी आया था, जिसमें संजीव दीक्षित जी गया जिला के अंतर्गत आते हैं, उसने मैसेज किए थे कि अभी तक गया जिला अंतर्गत टिकारी अनुमंडल अस्पताल में प्रशिक्षित ग्रामीण चिकित्सकों में मात्र 36 या 38 लोगों का जो है सर्टिफिकेट आया है, जबकि 125 लोगों का यहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त हुआ था। तो बताइए कि यहाँ पर 36 से 38 लोगों का जो है आपको सर्टिफिकेट आया है और 125 लोगों का यहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त हुआ और बाकी लोगों का सर्टिफिकेट जो है अभी तक नहीं आया है। तो बाकी लोगों का सर्टिफिकेट गया तो गया कहाँ? तो ये सारी हमारी बिहार की जो व्यवस्था है वो बहुत ही लूज मोशन है, एक तरीके से कहा जाए तो इतनी धीमी गति से चलती है, जो कि हर बार की तरह जो है केंद्र में बिहार सरकार की नाकामी ही कही जाती है कि कोई भी ऐसी व्यवस्था हो जो कि निम्न रूप से जो है हर चीज़ में वो पिछड़े ही रह जाते हैं। तो इस चीज़ को लेकर थोड़ा आगे बढ़ना होगा। और दूसरी नंबर चीज़, एक दिनेश कुमार जी जो है वो भी मैसेज करते हैं कि अभी जो बिहार का हाल है, क्या लगता है सभी लोगों के सिर्फ और सिर्फ ग्रामीण चिकित्सकों को वोट देने से माननीय मुख्यमंत्री जी जीत जाएंगे? तो ये भी एक मतलब कि ग्रामीण चिकित्सकों में एक आशा है या किरण है या जो भी कुछ कहा जाए कि हम लोग वोट अगर नहीं देते हैं तो माननीय मुख्यमंत्री जी हार जाएंगे, वो नहीं जीतेंगे। तो यहाँ पर ये मंशा रखने से नहीं होने वाला है। दूसरी नंबर चीज़ है कि आ, सबसे बड़ी चीज़ है हम लोगों को नियमावली नियोजन की प्रक्रिया के बारे में सोचना है कि हम लोगों को नियोजन कैसे किया जाए। हम लोगों को तो प्रशिक्षण मिल गया, कुछ लोगों का सर्टिफिकेट भी आ गया, लेकिन कुछ लोगों का सर्टिफिकेट नहीं आया है। तो जिन लोगों का सर्टिफिकेट नहीं आया है उन लोगों को एक बार पीएचसी में फिर से पता करना चाहिए और वहाँ से कब तक सर्टिफिकेट आएगा उनकी जानकारी जो है वो ले लेनी चाहिए। और दूसरी नंबर चीज़ नियोजन की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ पर संगठन होना बहुत ही ज़रूरी है, तब जाकर जो है हम अपनी व्यथा को जो है सरकार तक जल्द ही पहुँचेंगे। क्योंकि शिक्षक बहाली को लेकर भी जो है डीएलएड वालों ने अपनी मांगों को पूरा किया, अपनी मांग अपने सरकार से बताई कि जून वाले को नियोजन में लिया जा रहा है, बट दिसंबर में जिनका एग्ज़ाम हुआ था उनको नियोजन में क्यों नहीं लिया जा रहा। मात्र 80 लोगों ने मिलकर, नीरज कुमार सहित 80 लोगों ने मिलकर जो है सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगाई तो उनकी जो है आवाज़ें सुन ली गई। और यहाँ पर तो टोटल 1600 ग्रामीण चिकित्सक है, क्या 1600 में भी 800 ग्रामीण चिकित्सक यहाँ पर गुहार नहीं लगा सकते हैं? सोचने वाली बात है कि बिहार के 80 डीएलएड छात्र जो है एक संगठन होकर, एकजुट होकर जो है सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगाने के बावजूद उनकी मांगें को पूरी कर ली जाती है। तो ग्रामीण चिकित्सक तो यहाँ पर 1600 है, 1600 में यहाँ पर 800 की भी गुहार नहीं सुनी जाएगी। यानी कि सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर ग्रामीण चिकित्सकों की एकजुटता है ही नहीं। अगर ग्रामीण चिकित्सकों की एकजुटता रहती तो अभी तक जो है ग्रामीण चिकित्सकों के बारे में कुछ न कुछ खुशखबरी जो है हमारे बिहार सरकार के द्वारा ज़रूर अभी तक आई होती। दोस्तों, जिन लोगों को मेरी बातों से बुरा लग रहा हो उनसे मैं क्षमा मांगता हूँ, उनके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। लेकिन जो भी मैं बोला परफेक्ट बोला, अगर आप लोगों को ख़राब लगता है तो कोई दिक्कत नहीं, हम सब दिन सच बोलेंगे। और दूसरी नंबर चीज़ है दोस्तों कि और भी जो भी नोटिफिकेशंस जो है जो आएंगी ग्रामीण चिकित्सकों से रिलेटेड, उस चीज़ पे मैं वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों के बीच जो है शेयर करूंगा आप लोगों के भलाई के लिए ही। और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि कोई भी ऐसी लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो ग्रामीण चिकित्सकों से रिलेटेड आएंगी सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। और टेलीग्राम से भी मेरे जुड़ जाइए क्योंकि कोई भी ऐसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो है उस पर पीडीएफ जो है शेयर कर दी जाती है। और चलिए हम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।